Hello my dear friends, welcome back to my channel. आज फ्रेंड्स मैं बताऊंगी, मई का महीना है, इतनी तेज़ गर्मी है कि पौधे भी बहुत परेशान हैं। हमेशा कटिंग हम लगाते रहते हैं, तो क्या मई के महीने में हम कोई भी प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं? इतनी प्रचंड गर्मी में कोई प्लांट क्या ग्रो हो सकता है कटिंग से? तो आज मैं आपको लगभग 20 से भी ज़्यादा ऐसे पौधे बताऊंगी जिनकी आपको बिल्कुल छोटी सी छोटी कटिंग जो है आपको कहीं से भी आते जाते यदि ये प्लांट दिख जाते हैं तो उनसे आप जो है अपने पड़ोसियों से या फिर माली से या कहीं से भी आप उनकी छोटी सी छोटी कटिंग आप उनसे मांग सकते हैं। और ये जितने भी प्लांट आज मैं आपको बताऊंगी, इनकी कम से कम दो से तीन इंच की कटिंग भी आसानी से ग्रो हो जाती है। ज़्यादा बड़ी कटिंग लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये सारे प्लांट की कटिंग यदि आप उनसे मांगते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि कोई मना करेगा, कोई भी दे देंगे, क्योंकि ज़्यादा बड़ी कटिंग देने के लिए कई लोग जो है मना करते हैं। लेकिन इन सारे प्लांट की तो फ्रेंड्स बिल्कुल छोटी सी कटिंग ग्रो हो जाती है, दो से तीन इंच की कटिंग ग्रो हो जाती है और इनको आपको कोई मेहनत भी नहीं करना पड़ता है। आज इतने easy easy to grow plant मैं बताऊंगी। खास तौर पे जो बिगनर्स है वो मेरा वीडियो ज़रूर आज का देखेगा। खास तौर पे मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाया है बिगनर्स के लिए, क्योंकि उनकी समस्या अक्सर यही होती है कि हम कौन से प्लांट लगाएं, कहाँ से हमें कटिंग मिल जाए, आ, या नर्सरी से हम ऐसे कौन से पौधे खरीदें जो हमारे गार्डन में ईजिली ग्रो हो जाए और उनकी कटिंग ले लेकर हम ढेर सारे प्लांट अपने गार्डन पर तैयार करें। तो मैं आज आपको बहुत सारे प्लांट बताऊंगी। इतना इजी प्लांट है, इतना इजी टू ग्रो है कि उसे आप सिर्फ मिट्टी में रख बस देते हैं तो भी वो कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है। उसके लिए आपको कोई तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, कोई रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत नहीं है, ना ही एलोवेरा जेल लगाना है, ना हल्दी लगाना है, ना फंगीसाइड का इस्तेमाल करना है। सारे जितने भी प्लांट मैं बताऊंगी वो बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। उनके लिए आपको कुछ भी ऐसा नहीं करना पड़ेगा और सारे बहुत ही छोटे-छोटे पॉट में बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। आपको ऐसा भी नहीं है फ्रेंड्स कि मार्केट से आपको बड़े-बड़े गमले खरीद के लाने पड़ेंगे, ऐसा भी नहीं है। किचन से आपके बहुत सारे प्लास्टिक के वेस्ट मटेरियल जो डिब्बे निकलते हैं उनका भी इस्तेमाल आप इन प्लांट को लगाने के लिए कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और देखिए कितनी तेज़ गर्मी है, मैंने ग्रीन नेट लगाया है अपने प्लांट को बचाने के लिए। ग्रीन नेट बहुत ज़रूरी हो जाता है जब हम टेरिस पे गार्डनिंग करते हैं। और देखिए कुछ प्लांटर मैंने इस तरह से टायर के प्लांटर मैंने बनाए हैं जिनमें मैंने प्लांट लगाए हैं। छोटे-छोटे से प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो रेड कलर का जो होता है ना कलर, वो बहुत प्यारा लगता है ग्रीन कलर के पत्तों वाले पौधों में, बहुत ही सुंदर लगता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी ये सारे प्लांट आपको कहीं पर भी आसपास मिले तो इनकी छोटी सी छोटी कटिंग आप मांग लीजिए और तुरंत लगाइए। तो सबसे पहला प्लांट है वो है देखिए टेंगल हार्ट का प्लांट, कितना खूबसूरत लगता है।
जब इसे आप हैंगिंग बास्केट्स में लगाते हैं और इस तरह से जब ये ट्रेल होता है तो कितना सुंदर लगता है। और मैंने भी लगाया है, देखिए, ये सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है और इसकी छोटी सी छोटी कटिंग यदि ये गिर कर भी मिट्टी में अगर गिर जाए यहाँ से टूट के तो मिट्टी में भी अपने आप ग्रो हो जाती है। इतना इजी टू ग्रो है। तो इसकी आपको कम से कम तीन से चार इंच की कटिंग आप ले लीजिए और इसे मिट्टी में दबा दीजिए। यदि आप मिट्टी में लगाना चाहते हैं तो मिट्टी में भी लगा सकते हैं। देखिए मैंने छोटे से पॉट में लगाया है या फिर एक भाग मिट्टी और एक भाग सेंड ले लीजिए। एक भाग मिट्टी और एक भाग रेत। उसमें इसकी कटिंग को आप बस दबा दीजिए, आपको कुछ भी नहीं करना है और वाटरिंग कर दीजिए। वाटरिंग का बस ध्यान देना है, आपको जल्दी जल्दी पानी नहीं देना है। सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है, जल्दी खराब हो जाएगी कटिंग आपकी तो आप जिस दिन इसको लगाते हैं उसी दिन पानी दीजिए। दूसरा प्लांट है, देखिए बेबी टीयर्स मैंने टायर में भी लगाया है और उसी से कटिंग लेकर देखिए मैंने छोटे से पॉट में लगाया है, कितना बूसी हो गया है। ये भी काफ़ी ज़्यादा और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है। छोटी सी कटिंग लेकर आप मिट्टी में दबा दीजिए। रूटिंग हार्मोन या हल्दी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट प्लांट है, ये है फर्न की वैरायटी है। इसकी कटिंग तो नहीं लगती है फ्रेंड्स। इसके छोटे छोटे से बहुत सारे ट्यूबर्स होते हैं, इसे आप डिवाइड करके जो है लगा सकते हैं, एक से दो प्लांट बना सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है वो है वाइंडरिंग ज्यू का, और वाइंडरिंग ज्यू भी बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। इसके बहुत सारे कलर वैरायटी आते हैं। मेरे पास दो है, आगे मैं दिखाऊँगी, यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है अभी। इसकी भी छोटी सी कटिंग तीन से चार इंच की कटिंग को आप मिट्टी में दबा देते हैं या डायरेक्ट आप बास्केट्स में लगा देते हैं तो वो ग्रो हो जाती है। अगला प्लांट है वो है, देखिए यहाँ पर टर्टल वाइन का। टर्टल वाइन दो प्रकार के होते हैं, एक पर्पल वाली होती है, ये ग्रीन वाली है। और ये भी देखिए छोटे से छोटे पॉट में बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। इसकी भी आप तीन से चार इंच की कटिंग जो है लेकर मिट्टी में दबा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है, देखिए इसमें पिंक कलर के फ्लावर आते हैं, पर्पल हार्ट इसका नाम है इस प्लांट का। मैंने इसे छायादार जगह पे रखा है, इस वजह से इसका ज़्यादा डार्क पर्पल नहीं हुआ है पत्तियों का कलर। इसकी भी कटिंग आप तीन से चार इंच की कटिंग किसी से भी मांग कर आप लगा सकते हैं और एक प्लांट से आप ढेर सारे कटिंग तैयार कर सकते हैं। देखिए ये है वाइंडिंग जो की दूसरी कलर है ये, पहले मैंने ये वाली कलर दिखाई थी देखिए, और ये दूसरा है। तो दोनों में थोड़ा थोड़ा सा अंतर है। एक ग्रीन पत्तों वाली भी आती है, वो मुझे मिल नहीं रहा है फ्रेंड्स, मैं तलाश में हूँ, जब मुझे मिलेगा तो मैं नर्सरी से ज़रूर परचेज करूँगी। तो ये सारे जितने प्लांट मैंने अभी बताए हैं ना, इसकी कटिंग छोटी सी छोटी लग जाती है। देखिए फर्न की एक वैरायटी है, फॉक्सटेल फर्न है, और इसी की मैंने जो है ट्यूबर अलग करके जो पहले दिखाया था ना पॉट में, उसको मैंने लगाया है। तो ये तो ट्यूबर अलग करने पड़ते हैं, छोटे छोटे से ट्यूबर होते हैं, उनको आप डिवाइड करके एक से ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। जितने भी प्लांट मैंने आपको अभी बताए हैं ना, ये प्लांट यदि आपके गार्डन में एक बार ग्रो हो जाता है, उसके बाद आप इसकी कटिंग ले लेकर ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये है रियो का प्लांट, रियो पर्पल और रियो ग्रीन दो प्रकार के प्लांट है और इसे भी मैंने कटिंग से तैयार किया है। देखिए कितना खूबसूरत लगता है और ये बहुत ही जल्दी जो है पॉट को कवर कर लेता है और इसकी भी तीन से चार इंच की कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाती है।
कोई एलोवेरा वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये है फिलोडेंड्रन। तो फिलोडेंड्रन ग्रीन है और गोल्डन है, इसे भी आप हैंगिंग बास्केट्स में ज़रूर लगाइएगा। मैं अभी कटिंग तैयार कर रही हूँ और भी उसे मैं हैंगिंग बास्केट्स में लगाऊँगी। देखने में बहुत ही प्रिटी लगता है और कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। समर जी सीज़न का जो है flowering plant moss rose purslane, इसे भी आप हैंगिंग बास्केट्स में लगा सकते हैं और इसकी भी आप कटिंग जो है तीन से चार इंच की कटिंग किसी से भी मांग सकते हैं, कोई भी दे सकता है। आप माली से भी ले सकते हैं, पड़ोसियों से भी ले सकते हैं। तो चलिए कुछ और भी हैंगिंग बास्केट्स मैंने यहाँ पर लगाए हैं, उसमें प्लांट लगाए हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ कौन कौन से प्लांट हैं जिनको हम बहुत ही आसानी से कटिंग से घर पर तैयार कर सकते हैं। और ये इतने ज़िद्दी प्लांट है कि एक बार यदि आपके पास आते हैं तो आपका साथ ये कभी नहीं छोड़ेंगे। तो बिगनर्स के लिए तो ऐसे ही प्लांट चाहिए जो एक बार लेकर आए अपने गार्डन पर तो वो सालों साल आपके पास बना रहे। ये डॉलर प्लांट है, चाइनीज़ मनी प्लांट। इसकी पत्तियाँ ये डॉलर की तरह इस तरह गोल गोल होती हैं, बहुत ही सुंदर होती है। इसे आप पानी में भी लगा सकते हैं और इसे आप मिट्टी में भी लगा सकते हैं। तो देखिए ये बेबी टीयर्स है, स्पाइडर प्लांट है। स्पाइडर प्लांट को भी आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और इसमें बेबी प्लांट्स भी निकलते हैं जिन्हें डिवाइड करके भी आप एक प्लांट से ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये रियो पर्पल है और ग्रीन है। ये दोनों को देखिए मैंने कटिंग से एक प्लांट से मैंने ढेर सारे प्लांट तैयार कर लिए हैं। कैलेडियम को मैंने देखिए हैंगिंग बास्केट में लगाया है, कुछ मैंने नया करने की कोशिश की है और बहुत ही सुंदर लग रहा है ये भी। आप लोग बताइएगा ज़रूर। तो ये तो कटिंग से नहीं लगता, ये बल्ब से तैयार होता है कैलेडियम। नेक्स्ट जो प्लांट है वो जेड प्लांट है। जेड प्लांट की भी बिल्कुल छोटी सी छोटी कटिंग जो है आसानी से आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। किसी से भी मांगेंगे तो कोई मना नहीं करेगा। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो फिर मिलती हूँ, बाय।